तो कैसे हैं आप लोग? कानपुर के फर्जी इनकाउंटर के बाद एक चीज तो साफ है, कानपुर पुलिस सातवें आसमान पे है और कोई उसके काम पे ना उंगली नहीं उठा सकता है। कहा कि इतनी चौकसी ड्यूटी कर रही है ना कानपुर पुलिस कि उसका जवाब नहीं है कोनो के पास। पर आज एक और कमाल कर दिया है कानपुर की पुलिस ने। एक को किडनैपर ना किडनैप किया था, एक को लौंडे को चंद दिन पहले, और कल फोन किए रहा फिरौती के लिए घर वालों को, परिजन को, और फोन करके एक दो लाख नहीं तीस लाख मांगे रहा, तीस लाख। और ऊपर कानपुर पुलिस ने क्या कहा कि आप पैसा तैयार करिए, पैसे का बंदोबस्त करिए, बाकी हम देख लेंगे। और आगे की बात तनिक इनके मुंह से सुनिए घर वालों के।
हमारा भाई का किडनैप हुआ, फिरौती का फ़ोन आ रहा है। कल लास्ट उसने कॉल की कि पैसे लेके आओ। हम लोगों ने पैसे का इंतज़ाम किया। हम दोपहर में हम माँ बेटी अपर्णा मैडम के पास गए। हमने कहा मैडम बैग तो जा रहा है, उसमें कुछ ही पैसे चीज लगा दीजिए कि वो मेन तक जाए, क्योंकि वो खुद तो पैसा लेने नहीं आएगा, ये आप भी जानते हो। मैडम ने कहा वो बैग हमारा रहेगा, पैसे आपके रहेंगे। हमने कहा ठीक है मैडम। कहते बाइक भी मेरी रहेगी। हमने कहा ठीक है। कहते वो सारा इंतजाम हो जाएगा, तुम चिंता ना करो, वो सब हम करेंगे। हमने कहा ठीक है मैडम, उसमें चिप लगा दीजिए। हमारे कहने के बाद भी उसमें चिप नहीं लगाई गई। ये अपर्णा मैडम, ये साउथ एसपी हैं। पैसा मेरा मकान भी बेचा था, मेरी शादी का पैसा था, जो ज्वेलरी थी वो भी सब हमें, हमें हमारा भाई चाहिए था।
घर वाले चीखते रह गए कि इसको चिप लगा दीजिए। कहा है कि Vikash Dubey के इनकाउंटर के बाद बहुतों ने पीठ थपथपा दी है ना, सातवें आसमान पे पहुंच गया है इनका हौसला।
पैसे भी मेरे दिलवा दिए और मेरे भाई को भी नहीं मिलाया।
और भैया पैसा भी गया, लौंडा भी हाथ से गया, और पुलिस ठंडनाती रह गई।
पुलिस यही कहती रही, मैडम भी यही कहती रही, आप दिलासा रखिए, क्या आपको भरोसा नहीं है? मैडम ने अड़का दिया था कि।
ये तो कहें पुलिस हिलाती रह गई भैया। और चोर भी जरा बड़ा शातिर रहा, फुर्र हो गवा। बाद में अपर्णा मैडम कह रही हैं कि पैसा तो हाथ में आ जाएगा, पहले बच्चा तो हाथ में आ जाए। तो भैया आज की वीडियो से पता चलता है ना कि कॉन्फिडेंस ना अच्छी चीज़ है, पर ओवर कॉन्फिडेंस ना बहुत ही बुरी चीज़ है। हमारा वीडियो अगर पसंद आया हो ना तनिक लाइक और शेयर करिएगा।